Hello students, myself Ajay Singh Solanki, faculty social science resonance PCCP division. आज हम हिस्ट्री का जो हमारा Class 10th का चैप्टर है Nationalism in India, उसके रिगार्डिंग जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि NTSE में आ चुके हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हम के क्वेश्चंस को डिस्कस करें, Nationalism in India एक ऐसा चैप्टर है जो कि आपका NTSE stage 1 और स्टेज 2, अगर आप देखेंगे पिछले प्रीवियस ईयर के पेपर्स उठा करके तो उसके अंदर रेगुलरली सवाल इस चैप्टर से आ रहे हैं। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और एक बहुत अच्छा वेटेज रखता है, सवाल बनते हैं। तो हमें ये चैप्टर बहुत अच्छे से अपना हमारा जो मॉड्यूल है, हमारी जो एनसीईआरटी है उससे पढ़ना है। आइए शुरुआत करते हैं पहले सवाल की। In which year India rule was given to the British crown? यह आया था बेटा आपका स्टेज 1 2013 के अंदर। तो आंसर भी हमने यहीं पे मार्क कर रखा है। आंसर क्या रहेगा आपका 1858। चलिए अगला सवाल जो है आपका, by which act communal electoral system was introduced in India? Communal electoral system किस बारे में बात हो रही है? कम्युनल इलेक्टोरल सिस्टम हमें पता है कि जब ब्रिटिशर्स ने इंडिया को अपनी कॉलोनी बनाया था तो उस टाइम पर भी आपके इलेक्शंस तो होते थे, आपने चैप्टर के अंदर भी पढ़ा है प्रोविंशियल काउंसिल के इलेक्शंस, तो किसके द्वारा वो इंट्रोड्यूस किए गए थे आपके इंडियन काउंसिल एक्ट 1909, 1909। यहीं पर हम अगर देखें तो आपका गांधी जी ने हिंद स्वराज बुक कब लिखी थी, एक और सवाल बन जाता है यहाँ पे स्टेज 1 के लिए। गांधी जी ने हिंद स्वराज बुक कब लिखी थी, ये सवाल मैं आप पे छोड़ता हूँ, पता करिएगा जवाब क्या रहेगा इसका, कहीं ना कहीं उसके अंदर हिंट छुपा हुआ है। जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है आइए देखते हैं। The Poona Pact was signed between, चलिए ऑप्शंस देख लेते हैं, Jawaharlal Nehru, Motilal Nehru, Mahatma Gandhi, Lord Irwin, Mahatma Gandhi, B R Ambedkar और महात्मा गांधी माउंट बैटन। तो जो आंसर है वो है आपका Mahatma Gandhi and B R Ambedkar. Poona Pact की अपन यहाँ पे बेटा बात कर रहे हैं। देखिए आपका एनसीईआरटी के अंदर जो चैप्टर है इसके अंदर limits of civil disobedience movement के तहत ये बात की गई है। जो बी आर अंबेडकर थे वो एजुकेटेड थे, पढ़े लिखे थे, बाहर से वो अपनी पढ़ाई पूरी कर करके आए थे। उन्होंने अपना एक एसोसिएशन बनाया, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन। अच्छा, अगर अपन देखें इधर तो महात्मा गांधी भी जो अनटचेबल्स थे उनको एक नया नाम दिया हरिजन्स। ठीक है, हरिजन भगवान के आ, हम कह सकते हैं सन। ठीक है, अब यहाँ पर दोनों अपनी अपनी जगह पर काम कर रहे हैं, बट आपका बी आर अंबेडकर कहते हैं कि हमारा ये जो डिप्रेस क्लासेस है इनको भी इलेक्शन के अंदर क्या है आपका रिजर्वेशन चाहिए। तो बी आर अंबेडकर और गांधी जी के बीच में इस बात को लेकर के थोड़ा सा टकराव हो जाता है। गांधी जी फास्ट पर बैठ जाते हैं, बाद में फिर उन पर सहमति बन जाती है। तो जो सहमति बनती है, जो पैक्ट साइन होता है, वही था आपका बेटा पूना पैक्ट। आइए अगला, in which Congress session the resolution of Purna Swaraj was passed. Purna Swaraj Calcutta session है, केरला सेशन है, लाहौर है और त्रिपुरा है। कब आया था ये? 2013 के अंदर चंडीगढ़ NTSE stage 1 के अंदर आया था। तो आंसर दे रखा है आपको यहाँ पे लाहौर सेशन, बट हम अगर बात करें और थोड़ा डिटेल के अंदर तो पूर्ण स्वराज की बात जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पूर्ण स्वराज की बात की गई कि अब हम क्या करेंगे, आपका कंप्लीटली हम इंडिपेंडेंस लेकर के रहेंगे। ठीक है, आइए बात करते हैं इसके आगे। आपका sixth, the slogan Jai Hind was given by, चलिए the slogan Jai Hind was given by A Lal Bahadur Shastri, Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose और रास बिहारी बोस। जय हिंद, तो आंसर क्या है आपका? सुभाष चंद्र बोस। अभी तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, अगर आपको पता है कि स्लोगन किसने दिया है तो आप आंसर दे देंगे। ठीक है, कहां पर पूछा था बेटा आपका ये? कर्नाटका NTSE stage 1 2013 के अंदर। तो हमें यहां पर यह बात भी ध्यान रखनी है कि जो हमारे चैप्टर से रेलेवेंट थोड़ा बहुत डेटा है वो हमें पता होना चाहिए, क्योंकि हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे अलग-अलग स्टेट, स्टेट के अंदर जब सवाल पूछे जा रहे हैं तो थोड़ा बहुत आपका जो रेलेवेंट कंटेंट है, जैसे कि आपका ये वाला सवाल हो गया कि जय हिंद का स्लोगन किसने दिया, तो हम को पता होना चाहिए। अगर नहीं पता होगा तो फिर हम इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। आइए अगले सवाल पर आते हैं हम। Annexation of the Punjab by the British in, कब हुआ था annexation? NTSE stage 1 Punjab, fifteenth of August 1947, twenty six January 1950, C twenty ninth March 1849, 21 February 1949। ठीक है, आपका ये फरवरी की स्पेलिंग यहाँ पे हम करेक्ट कर लेंगे। ट्वेंटी नाइन्थ मार्च 1849 कब हुआ था आपका annexation of the Punjab by the British? Britishers ने पंजाब को कब एनेक्स किया था? डायरेक्ट क्वेश्चन है आपका, अगर आपको पता है डेट ईयर तो आप इजीली सॉल्व कर देंगे। Next question, who was the editor of Young India magazine? ये इंपॉर्टेंट सवाल है और मतलब कई बार ये पूछा जा चुका है अलग-अलग स्टेट्स के अंदर। आया कब है आपका? राजस्थान NTSE stage 1।
जवाहरलाल नेहरू, गोपाल कृष्ण गोखले, आपका सी महात्मा गांधी और डी बाल गंगाधर तिलक। तो आपको पता होना चाहिए कि महात्मा गांधी मैगजीन्स भी निकालते थे, बहुत अच्छे ओरेटर भी थे, लोग बाग उनसे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित भी थे और इसलिए उनके इतने सारे फॉलोअर्स इंडिया के अंदर अलग अलग पार्ट्स में बनते चले गए। जो भी वो उनकी मैसेजेस थे, सोशल मैसेजेस थे, जो भी वो अपनी बात रखते थे, तो इस तरह की मैगजीन्स के थ्रू लोगों तक पहुंचाने का काम करते थे। चलिए आइए अगले सवाल पे। The Jallianwala Bagh incident happened on, very important, ये आपका बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है, और बहुत सिंपल सवाल है। कब हुआ था? तो आपका डायरेक्ट ही हम कह सकते हैं यहाँ पर, मतलब ये तो अगर बच्चे ने ये चैप्टर पढ़ा है अच्छे से तो वो डायरेक्ट बता देगा सर थर्टीन ऑफ अप्रैल 1919। एक सीरीज चलती है पूरी, ऐसा नहीं है कि जलियांवाला बाग डायरेक्ट हो गया था, पूरी एक सीरीज है। रॉलेट एक्ट लग जाता है, उसके बाद गांधी जी उस पर सत्याग्रह करते हैं, देन आपका अमृतसर वाला जो इलाका था वहां पर दो लोग बाग थे, उनकी आ, ब्रिटिशर्स के साथ जब टकराव होता है तो डेथ हो जाती है, फिर जलियांवाला बाग इंसिडेंट अपना यहाँ पर होता है, ठीक है। आइए आगे, Who called the revolution of 1857 as the first war of independence of India? Another important question. V D Savarkar, Bahadur Shah Zafar, Tatya Tope और मंगल पांडे। तो आपके विनायक दामोदर सावरकर ने कहा था दैट अठारह सौ सत्तावन का जो रेवोल्यूशन, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी वो first war of independence of India. ये आपका जो राजस्थान के लिए बच्चे तैयारी करते हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो आरबीएससी है उसके अंदर ये वाला सवाल आपका आ, पूछा जा चुका है। राजस्थान के NTSE के अंदर ये कई बार सवाल पूछा जा चुका है। और जो टेक्स्ट बुक पढ़ते हैं, जो एक्स्ट्रा टेक्स्ट बुक दे रखी है राजस्थान की, उसके अंदर भी एक चैप्टर है जहां पर इसका बहुत डिटेल में हमें आ, मिलेगा कंटेंट। आइए अगले सवाल पर आते हैं। Pay attention on the following points. The non cooperation Khilafat movement began in January 1921. In February 1922, Mahatma Gandhi decided to withdraw the non-cooperation movement. Choose the correct answer from the quotes given below. तो क्या ओनली ए करेक्ट है, ओनली बी करेक्ट है, बोथ ए एंड बी या नन ऑफ दीज? तो दोनों ही करेक्ट हैं। नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट कब चालू हुआ था आपका? जनवरी 1921 के अंदर चालू हुआ था। और आपका इसको कॉल ऑफ कब किया था, विड्रॉ कब किया था आपका? फरवरी 1922 के अंदर। आपका चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ था ना, 21 से 22 पुलिस वाले जो उसके अंदर उनकी डेथ हो गई थी, उसके देखते हुए महात्मा गांधी ने एनसीएम को क्या कर दिया था, कॉल ऑफ कर दिया था। खेड़ा सत्याग्रह वाज रिलेटेड टू, तो आपका जब गांधी जी 1915 में आए थे, चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद, ठीक है, तीन आपका यहाँ पे जब आप चैप्टर पढ़ते हैं तो डिस्क्रिप्शन दे रखा है, बात की गई है यहाँ पे कहाँ की, खेड़ा वाला, चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद। किससे रिलेटेड है आपका? Against the oppressive plantation system, movement of cotton mill worker. तो आपका ऑपरेसिव प्लांटेशन सिस्टम तो चंपारण के अंदर था, कॉटन मिल वर्कर तो अहमदाबाद में था। रिलैक्सेशन इन रेवेन्यू कलेक्शन ये हो जाएगा आपका किसका बेटा, खेड़ा का हो जाएगा answer. Fourteenth, Gandhi Irwin pact was held in fifth of March 1931, six December 1931, thirteenth March 1931 या फोर्टीन्थ अप्रैल। तो फिफ्थ मार्च 1931 आंसर इसका दे रखा है। गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ, उसके बाद ही तो गांधी जी आपका सेकंड जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी आपका वहां पर पार्टिसिपेट करने के लिए गए थे। ठीक है। Chauri Chaura is situated in the district of Chauri Chaura, अभी अपन ने बात करी थी ना पहले, देवरिया, गोरखपुर, महारगंज और कुशीनगर। तो गोरखपुर इसका सही जवाब है। चौरी चौरा आपका कहां पर? गोरखपुर के पास में सिचुएटेड है और ये कपड़े का एक व्यापार केंद्र हुआ करता था उस टाइम पर, जहां पर अलग-अलग आसपास की जगहों से लोग बाग कपड़े का व्यापार करने आया करते थे। ठीक है। Non cooperation movement was withdraw due to, अब क्यों हुआ था ये आपका 2018 में पूछा हरियाणा NTSE में, जलियांवाला बाग, चौरी चौरा, रॉलेट एक्ट और नेहरू रिपोर्ट। तो अभी अपन ने बात करी थी ना चौरी चौरा इंसिडेंट, उसके वजह से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को हमने क्या किया था, विड्रॉ किया था। चलिए अगले सवाल पर आते हैं अपन। In January 1930 Gandhi ji wrote a letter stating asking 11 demands to whom. Gandhi ji ने एक लेटर लिखा जिसके अंदर 11 डिमांड्स थी। किसको लिखा था आपका? Lord Irwin, Lord Curzon, Lord Ripon और लॉर्ड लिटियन। तो इरविन अंकल को लिखा था। और एक डिमांड क्या थी कि नमक पे जो आप टैक्स लगा रहे हैं उसको हटा दीजिए। ठीक है, एक सवाल और बनता है बेटा यहाँ पे, अगर आपका यहाँ नाम आया है ना, father of local self government, ये भी NTSE में आ चुका है स्टेज 1 में। Who is the father of local self government? Lord Ripon. तो एक और सवाल अपना यहाँ पर बन गया, जो मैंने बता भी दिया आपको क्या सवाल बनेगा। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। Consider the following points. Mahatma Gandhi started salt march with his 78 confidential volunteers. Mahatma Gandhi violated the salt law at Dandi on April 20th, 1930. Choose the correct answer from the quotes given below. अब क्या पहला ही ऑप्शन सही है, क्या दूसरा ही ऑप्शन सही है, बोथ एंड बी या नन ऑफ दिस? तो आंसर आपका क्या बन रहा है, ओनली है। क्या लिख रहा है, Mahatma Gandhi started the salt march with 78, बिल्कुल ये करेक्ट है, आपका एनसीईआरटी में दे रखा है, ठीक है। Mahatma Gandhi violated the salt law at Dandi on April 20th 1930। तो डेट हमें यहाँ पर देखना पड़ेगा कि डेट क्या यही है या कोई और डेट थी। कहाँ से गए थे वो, अपने आश्रम से कहाँ गए थे, डांडी मार्च, और आपका सॉल्ट लॉ ब्रेक किया था। The state of India where the Jallianwala Bagh is situated is, Rajasthan में पूछा है 2018 में, तो कहां पर है जलियांवाला बाग, पंजाब। डायरेक्ट क्वेश्चन है, कई लोग गए भी होंगे, देख करके भी आए होंगे, और नहीं गए तो मैं जरूर कहूंगा कि कभी आपका जाना हो पंजाब की तरफ तो जलियांवाला बाग जरूर देख करके आए। Who started the Dandi March? UP NTSE stage 1 2020। Swami Dayanand, Madan Mohan Malviya, Bal Gangadhar Tilak या महात्मा गांधी। बहुत सिंपल सवाल है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। तो हमने क्या देख रहे हैं, हम अपना जब क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं तो कुछ क्वेश्चन थोड़े से लेवल हाई है और कुछ क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक भी पूछे जा रहे हैं। तो हमें अपनी तैयारी उस तरीके से रखनी है कि पूरा हमको चैप्टर कंसेप्चुअली पता होगा, तभी हम क्या कर पाएंगे, आपका एक अच्छी ग्रिप बना पाएंगे चैप्टर पे और पेपर में अच्छा हम अपने आंसर्स को अटेम्प्ट, क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आ पाएंगे। ठीक है, थोड़ा हमें हिस्ट्री में अगर मैं बात करूँ तो डेट्स पे ध्यान देना है और आपका जो भी एनसीईआरटी में अलग-अलग बॉक्सेस दे रखे हैं, सोर्स दे रखे हैं, कुछ आपको एब्रीवेशंस दे रखी हैं, हर चीज को हमें बहुत अच्छे से पढ़ना है और ये सोचते हुए पढ़ना है कि क्या इस पे कोई सवाल बन सकता है। जो आपका कंटेंट दे रखा है तो उसको भी एक लॉजिकल तरीके से पढ़ें कि क्या इस पे कोई क्वेश्चन बन सकता है असर्शन रीजन का, या इसके अंदर से कोई क्या कोई ऐसी लाइन है जहां पर हम स्टेटमेंट वाइज सवाल हमारा बन जाए, पूछ ले हमसे पेपर में। तो जब भी आप कोई चैप्टर पढ़ें, हिस्ट्री का ही नहीं, ओवरऑल कोई सा भी सब्जेक्ट हो, उसके अंदर आप एज ए खुद एग्जामिनर बन करके उस चैप्टर के अंदर से कुछ सवाल बनाएंगे कि अगर मैं पेपर सेट करता तो कैसे सवाल बनाता। अपने आप फिर हमें एक हम कह सकते हैं कि आइडिया मिल जाएगा कि पेपर में कैसे सवाल पूछते हैं। और ऑब्वियसली आपको पिछले जो पेपर्स हुए हैं उनके सवाल तो सॉल्व करने ही है, उससे अपने आप आपको एक आइडिया लग जाएगा सवाल कैसे बन रहे हैं और हमारी हमारी जो अभी तैयारी है वो कहाँ किस लेवल की है। आगे बढ़ते हैं। Which among the following is the autobiography of Gandhi ji? Again UP NTSE stage 1 2020, India divided, nation in making, Neel Darpan और माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ। तो एक अपन ने पढ़ा था यंग इंडिया और एक क्या है आपका यहाँ पे माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, ये क्या है ऑटोबायोग्राफी।
After which incident Rabindranath Tagore surrender the title knighthood? Knighthood title किसके बाद सरेंडर कर दिया था? ये आपका एनसीईआरटी में दे रखा है, ठीक है। जो लेटेस्ट एनसीईआरटीज आ रही है उसमें ये वाला आपका कंटेंट दे रखा है। तो रोलेट एक्ट था, खिलाफत मूवमेंट था, जलियांवाला बाग मैसेकर या साइमन कमीशन का आगमन, coming of Simon commission. Jallianwala Bagh के बाद उससे दुखी होकर के जो हमारे रविंद्रनाथ टैगोर थे उन्होंने अपना जो एक टाइटल नाइटहुड, जो एक उपाधि दी थी ब्रिटिशर्स ने, उसको वापस कर दिया था। तो यहाँ पर हमने आज हमारा जो चैप्टर वन है, आ, हम अगर देखें तो हिस्ट्री के अंदर Nationalism in India, उसका आ, हमने कुछ क्वेश्चन डिस्कस करे। Thank you.